डम्ब फाउंडेड होने के बाद, अर्थात भौचक्का हो जाने के बाद, जब मिस्टर राजेंद्र संभलते हैं और वो पूछते हैं कि आप एक्सीडेंट के समय, एक्सीडेंट के क्षण में, कोलिजन के क्षण में क्या सोच रहे थे, उस क्षण में क्या सोच रहे थे, तो मिस्टर गायतोंडे जवाब देते हैं, I was thinking of the catastrophe theory and its implications for history. मैं कैटास्ट्रॉफी थ्योरी के बारे में सोच रहा था और उसके इतिहास में क्या परिणाम होते हैं इसको सोच रहा था। किस क्षण? जिस क्षण मेरी गाड़ी टकराई और मैं एकदम कोमा में गया, उस क्षण पे मैं सोच रहा था। कैटास्ट्रॉफी थ्योरी क्या है? Catastrophe, C A T S T R O P H E, catastrophe मतलब एक भयानक घटना, भयंकर बदलाव एक क्षण में, कोई सा भी बहुत तीव्र बदलाव, परिवर्तन जो है वो कैटास्ट्रॉफी कहलाता है। और ये हमेशा एक तरीके से नेगेटिव मीनिंग रहता है। नेगेटिव का अर्थ दुर्घटना से कोई बहुत ज़्यादा मानसिक बदलाव हो जाए मनस्थिति में, उसको इससे कहते हैं catastrophe. Will come to explain you more later. तो वो कहते हैं मैं कैटास्ट्रॉफी थ्योरी के बारे में सोच रहा था और इसके क्या हिस्ट्री में परिणाम है, अर्थात ये एक कोई सी थ्योरी है जो जिसका संबंध इतिहास से है या अन्य विषयों से भी है, ऐसा गायतोंडे जी का कहना था। तुरंत राजेंद्र मुस्कुराते हुए कहता है, yes right, I thought so, बिल्कुल सही कहा आपने, मैं भी यही सोच रहा था। ऐसा उसने क्यों कहा होगा? ऐसा उसने इसलिए कहा क्योंकि गायतोंडे जी जब राजेंद्र से मिलते हैं और बताते हैं कि मैं अपने को सुबह आठ बजे आज़ाद मैदान में पड़ा हुआ पाया और ऐसा ऐसा सब हुआ, तो उसको लेकर ये एकदम आश्चर्यचकित हो जाते हैं। फिर पूछते हैं आपने उस उस आश्चर्यचकित होने के बाद जब अपने को संभालते हैं और तो सोचते हैं कि आखिर क्या हुआ होगा गायतोंडे जी के साथ जो वो अपने को आठ बजे आज़ाद मैदान में पा रहे हैं पड़े हुए, तो उसके जवाब में गायतोंडे का जो जवाब है उससे उनके चेहरे में मुस्कुराहट आती है और कहते हैं हाँ मैं भी यही सोच रहा था, अर्थात मैं भी कैटास्ट्रॉफी थ्योरी के बारे में सोच रहा था, मैं भी यही सोच रहा था कि आप कैटास्ट्रॉफी थ्योरी के बारे में सोच रहे होगे, उससे संबंधित बात कुछ सोच रहे होगे।
तो जैसे उन्होंने कैटास्ट्रॉफी थ्योरी कहा, राजेंद्र को लगा कि अरे मेरी बात भी वही थी और इसलिए वो मुस्कुरा दिए। लेकिन इस पर गायतोंडे जी की प्रतिक्रिया कुछ और थी। मुस्कुराहट के जवाब में, राजेंद्र के मुस्कुराहट के जवाब में गायतोंडे जी कहते हैं, डोंट स्माइल स्मगली। स्मगली मतलब अपने को रोक कर मुस्कुराओ मत। In case you think that it was just my mind playing tricks and my imagination running amok, look at this. यदि तुमको लगता है, इन केस you think, यदि तुमको लगता है कि मैं, मैं केवल अपने दिमाग की उपज कुछ निकाल रहा हूँ, दिमाग को यहाँ वहाँ दौड़ा रहा हूँ, प्लेइंग सम ट्रिक्स, कुछ चालाकी कर रहा हूँ। ट्रिक माने चालाकी, टू प्ले मतलब चालाकी करना, to play trick. I try to play tricks on that group of student standing there. मैं उन बच्चों के साथ कुछ बदमाशी करने जा रहा था, चालाकी करने, बदमाशी करने। तो यहाँ पे उन्होंने गायतोंडे जी का कहना है कि यदि तुमको लगता है मैं कुछ बदमाशी कर रहा हूँ, कुछ गड़बड़ कर रहा हूँ, कुछ चालाकी कर रहा हूँ, और मेरा जो इमेजिनेशन है, मेरी जो कल्पना है, वो यहाँ वहाँ जा रही, running amok, to run amok मतलब यहाँ वहाँ जाना, कल्पना की उड़ान का यहाँ वहाँ जाना, किसी एक दिशा में नहीं सोच रहा, मैं क्या क्या सोच रहा हूँ ना जाने। तो गायतोंडे जी कहते हैं कि मैं ऐसा कुछ नहीं कर रहा हूँ, तुमको यदि ऐसा लग रहा है कि मेरा दिमाग कुछ भी किसी और फितरत में है और मैं कुछ बदमाशी कर रहा हूँ, कुछ उल जलूल बातें कर रहा हूँ और मेरी कल्पना यहाँ वहाँ जारी है, तो देखो, लुक this, ऐसा कह के वो जेब से एंड ट्रायम्फेंटली प्रोफेसर गायतोंडे, जब वो गायतोंडे जी कुर्सी की ओर जा रहे हैं, भाषण यहाँ समाप्त करता है भाषण देने वाला, शौक में देखता है पलट के, कुछ बोल नहीं पाता, लेकिन जनता की ओर से आवाज आती है, कुर्सी खाली करो, vacate the chair. To vacate मतलब खाली करना, you must vacate my house, आप मेरा मकान खाली करो। वैकेशन मतलब क्या होता है? वह समय जब आप सब खाली हैं। वैकेशन मतलब वह समय जब आप खाली हैं, समर वैकेशन, विंटर वैकेशन, किस बात से खाली हैं? पढ़ाई से खाली हैं, तो वो वैकेशन कहलाता है। सो वैकेशन और वैकेट, सो जनता चिल्ला रही है, vacate the chair, this lecture series has no chairperson. ये जो भाषणों की जो श्रृंखला का प्रोग्राम चल रहा है, इसमें कोई चेयर पर्सन नहीं जो मुख्य अतिथि जैसी कुर्सी पे बैठे। Away from the platform mister, इस, इस प्लेटफॉर्म से चलो, यहाँ से हटो, भागो यहाँ से।
महोदय कृपया जाइए यहाँ से। ये सब गायतोंडे जी सपने में देख रहे हैं, उनके साथ ऐसा सलूक हो रहा है। सपने में वो मंच को देख के मोहित हो जाते हैं, सब मोहित हो जाते हैं, चढ़ते हैं, कुर्सी की ओर जाते हैं। वक्ता अपना भाषण खत्म होता करता है और समझ नहीं पाता क्या हो गया, कौन आ गया। जनता यहाँ से चिल्लाती है और कहती है कुर्सी खाली करो, हमें कोई मुख्य अतिथि की जरूरत नहीं है यहाँ पे, इस प्लेटफॉर्म से चले जाओ। ये भाषण की जो श्रृंखला चल रही है यहाँ पर, इसमें कोई चेयरपर्सन नहीं होता, कोई मुख्य अतिथि नहीं है यहाँ पे। ये जो कुर्सी है सिंबॉलिक है, एक प्रतीकात्मक है। क्योंकि हर कार्यक्रम में एक कुर्सी मुख्य अतिथि के लिए रहती है, इसलिए यहाँ रखी गई है, बस उससे आगे पीछे कुछ नहीं। तुम्हें नहीं मालूम क्या ये सब? Don't you know? ये सब भीड़ से आवाज आ रही है, कोई एक आदमी नहीं बोल रहा है। ये सब शोरगुल में आवाजें आ रही हैं। गायतोंडे जी को सपने में उनके विरुद्ध हल्ला होता हुआ सुनाई उनको दे रहा है, शोरगुल बढ़ते जा रहा है। What nonsense, कोई कहीं से और आवाज आ रही है, क्या हो रहा है ये सब, क्या बकवास हो रहा है। नॉनसेंस आप जानते हैं, सेंस मतलब जिसमें कोई अर्थ हो, नॉनसेंस मतलब ये क्या अनर्थ हो रहा है, क्या बेकार हो रहा है, क्या बकवास हो रहा है। Whosoever heard of a public lecture without a presiding dictionary, dig, uh, dignitary? क्या किसी ने कोई सा एक्चुअल लेक्चर चुना है जिसमें कोई प्रिसाइडिंग ऑफिसर ना हो? प्रिसाइडिंग मतलब मुख्य भूमिका निभाने वाला, मुख्य अतिथि की कुर्सी में बैठने वाला, मुख्य प्रिसाइड करना मतलब किसी कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में आना, टू प्रिसाइड। तो गायतोंडे जी ये सब शोरगुल सुन रहे हैं, सब हल्ला गुल्ला हो रहा है, उनके खिलाफ विरोध बढ़ते जा रहा है। तो वो खुद ही बोल रहे हैं, क्या बात कर रहे हो, what nonsense, क्या बात कर रहे हो? क्या कोई सा कार्यक्रम आपने देखा है जिसमें मुख्य अतिथि की कुर्सी खाली रहती है? डिग्निटरी मतलब विशेष व्यक्ति, डिग्निटरी मतलब विशेष व्यक्ति। विशेष व्यक्ति की उपस्थिति में आ, की अनुपस्थिति में कोई कार्यक्रम होते देखा है क्या आपने? Professor Gaitonde went to mic and gave vent to his views. और ऐसा बोलते हुए गायतोंडे माइक की ओर चले जाते हैं अब, और वहां पर माइक में जोर जोर से बोलते हैं कि क्या ऐसा कभी आपने देखा है कि कुर्सी की मुख्य अतिथि कुर्सी खाली होती है? क्योंकि जनता तो शोरगुल करने लगी थी। उसका जवाब देने के लिए माइक पकड़ लेते हैं। And to give vent to, to give vent to highlighted है। वेंट मतलब feeling, to give vent to, vent, vent करना मतलब आ, हवा देना, विचार रखना। Give vent to his views, अपने विचारों का उन्होंने खुलासा किया, अपने विचारों को रखा।
To give vent to. The public was giving vent to their anger. अपने गुस्से का, अपने गुस्से का भड़ास निकाल रही थी। तो गिव वेंट टू मतलब भड़ास निकालना, अपने गुस्से की अभिव्यक्ति करना, वेंट टू अभिव्यक्त करना। तो यहाँ पर गायतोंडे जी अब माइक पकड़ लेते हैं और अपनी बात व्यक्त करते हैं। क्या बात कह रहे हैं कि हल्ला मत करो, कभी आपने देखा है कि बिना मुख्य अतिथि के कोई सा भाषण का कार्यक्रम होता है? ऐसा कह के वो बात करते हैं। Ladies and gentleman, an unchaired lecture is like Shakespeare Hamlet. और फिर अपनी विद्वत्ता दिखाते हुए और कुछ आगे बोल जाते हैं और बोलते हैं, देवियों और सज्जनों, अनचेयर्ड लेक्चर, ऐसा लेक्चर जिसमें मुख्य अतिथि ना हो, वो लेक्चर मानो शेक्सपियर के हैमलेट के समान है। शेक्सपियर एक अंग्रेजी के पितामह के रूप में जाने जाते हैं। पितामह मतलब the father of English language, modern English, Shakespeare, आपने नाम सुना होगा। निश्चित रूप में आपने नाम सुना होगा, लेकिन उनकी स्पेलिंग पर ध्यान नहीं दिया। यहाँ पर स्पेलिंग पर ध्यान दें, S H A K E S P E A R E. याद रखें इसको बार बार। हम लोग अंग्रेजी में पढ़ रहे हैं, अंग्रेजी पढ़ रहे हैं, उसके पितामह के बारे में जानते हैं, लेकिन उनके नाम की स्पेलिंग नहीं जानते। So please correct your knowledge about the spelling of the word Shakespeare in English. And here it goes like this. So Shakespeare की बहुत प्रसिद्ध नाटक की पुस्तक है हैमलेट। तो वहाँ भाषण देते देते दो लाइन माइक पकड़ते हैं और बोलते हैं, क्या कभी आपने मंच पे बिना किसी मुख्य अतिथि के कार्यक्रम देखा है? और यदि ऐसा होता है तो मानो शेक्सपियर के उस हैमलेट की तरह है जिसमें प्रिंस ऑफ डेनमार्क नहीं है, without the prince of Denmark. उस हैमलेट का जो मुख्य कैरेक्टर है वो डेनमार्क का कुमार है, राजकुमार। तो अपनी विद्वत्ता का वहाँ प्रदर्शन कर रहे हैं गायतोंडे जी और बोलते हैं कि मानो ये हैमलेट जैसा यहाँ दृश्य हो रहा है। और लेट मी टेल यू, और कहते हैं मैं आपको बताना चाहूँगा। लेट मी टेल यू मतलब मैं आपको बताना चाहूँगा, और आगे कुछ बोलना चाहते हैं, इसीलिए देखिए तीन बिंदी लगे हुए हैं, मतलब आगे वो कुछ बोलना चाह रहे थे, बात खत्म नहीं हुई थी। और क्या होता है, जनता मंच पे आ जाती है गुस्से में। ये सब सपने में हो रहा है। देखिए किस ख्याली दुनिया में है, कोमा के काल में उनका दिमाग कहाँ कहाँ उड़ान भर रहा है। यही एडवेंचर है।
और जब वो कहते हैं मैं मैं कहना चाहूँगा, बस इतना ही बोल पाते हैं the audience was in no mood to listen जनता का कोई मूड नहीं था उनको सुनने का। टेल अस नथिंग हमें कुछ मत बताओ। We are sick of remarks on the chair हम मुख्य अतिथि के भाषणों से थक चुके हैं। मुख्य अतिथि क्या बोलते हैं? धन्यवाद प्रस्ताव, welcome प्रस्ताव, कुछ गुणगान। हम इस सबसे परेशान हो गए हैं, हमको उससे कोई मतलब नहीं। We are sick of the chair we are sick of sick of मतलब हम लोग परेशान हो गए। I am sick of that boy मैं उस लड़के से परेशान हो गया हूँ। I am sick of late night sleep मैं उसके रात के सोने की आदत से परेशान हो गया हूँ। सिक ऑफ सिक वैसे मैंने बीमार, पर यहाँ बीमार होना नहीं है। टू बी सिक ऑफ मतलब त्रस्त होना, परेशान होना। I am sick of this music I am sick of the DJ music जो इतनी ज़ोर ज़ोर से बजता है उससे मैं परेशान हो गया हूँ, त्रस्त हो गया हूँ। I am sick of you मैं तुमसे परेशान हूँ। I am tired of you नहीं बोलते, वो थकान है। I am sick of you तो यहाँ पर जनता क्या चिल्ला रही हमको ये भाषण वाषण मत सुनाओ। मुख्य अतिथि की कुर्की के भाषण हमको नहीं सुनने हैं। वो लोग धन्यवाद प्रस्ताव देते हैं। They they what do they do tell us nothing हमें कुछ मत बताओ। Of vote of thanks of long introduction लंबा लंबा परिचय देंगे, धन्यवाद प्रस्ताव देंगे, लोगों को धन्यवाद करेंगे, welcome के के बारे में बोलेंगे, ये सब हमको नहीं चाहिए। We are sick of it हम लोग इससे त्रस्त हो चुके हैं, थक गए हैं। ये कुर्सी जो है वो केवल क्या है? प्रतीक के रूप में है, क्योंकि हर कार्यक्रम में एक मुख्य अतिथि होता है, हम मुख्य अतिथि को नहीं चाहते, लेकिन प्रतीक के रूप में उसकी कुर्सी रख दी है symbolic. We only want to listen to the speaker हम केवल स्पीकर को सुनना चाहते हैं। ये जनता बोले चली जा रही है, ये जनता के बीच से आवाज़ आ रही है, हम केवल स्पीकर को सुनना चाहते हैं। We abolish the old custom long ago. Abolish करना मतलब समाप्त करना, टू एंड। हमने बहुत produced his vital piece of evidence, a page torn out of a book. ऐसा कहते हुए ट्रायम्फेंटली, एक विजेता की तरह, टू ट्रायम्फ मतलब विजयी होना, ट्रायम्फेंटली मतलब विजेता की तरह। He said triumphantly I have come first. जब घर पहुंचा बच्चा और पिताजी ने पूछा कि तुम क्या रिजल्ट रहा, तो विजेता की तरह उसने कहा मैं पहला आया। So he said this triumphantly, विजेता की तरह। ट्रायम्फ माने विजय, टू ट्रायम्फ माने विजय पाना। तो यहाँ पे एक विजेता की तरह प्रोफेसर गायतोंडे वो कागज निकालते हैं, वो कागज का पन्ना वाइटल मतलब अत्याधिक महत्वपूर्ण, V I T A vita शब्द का अर्थ हमेशा होता है जीवन से संबंध। Vitamin, Bournvita, vital, vitality. जहाँ भी विटा आएगा तो आप समझ जाइएगा इसका संबंध लाइफ से है। तो ये वाइटल मतलब अत्याधिक महत्वपूर्ण, एज इंपॉर्टेंट एज लाइफ, जीवन जितना महत्वपूर्ण, इतना महत्वपूर्ण कागज उन्होंने निकाला, एक साक्ष्य निकाला, एविडेंस मतलब साक्ष्य। और वो क्या था साक्ष्य? वो कागज का एक टुकड़ा जो पन्ने से फाड़ा गया था, torn out of a book. Tear से बना torn, tear, tor, torn. To tear माने फाड़ना, टॉर्न का मतलब फाड़ा, और तीसरा वर्ड, तीसरा पास्ट पार्टिसिपल भी टॉर्न है। तो उन्होंने वो फाड़ा हुआ पन्ना बढ़ा दिया एक विजेता की तरह, ये देखो ये साक्ष्य। Rajendra read the text on the printed page and his face underwent a change. To undergo मतलब से गुजरना, से गुजरना, अंडरगो। राजेंद्र ने वह पन्ना पढ़ा और उसके चेहरे की भावभंगिमा बदल गई। Gone was the smile and it, in its place came a grave expression. Grave माने भारी, एक्सप्रेशन मतलब अभिव्यक्ति। मुस्कुराहट चली गई और उनके चेहरे में एक भारी भरकम अभिव्यक्ति दिखाई दी। He was visibly moved. देखने से ऐसा लग रहा था मानो वो हिल गए। क्यों? क्योंकि सोचा कुछ था, ये कागज देख के बात कुछ और निकल रही है। तो क्या कुछ सच है जो गायतोंडे ने कहा है कि वो आठ बजे मैदान में पाए गए थे और ऐसा ऐसा ऐसा? ये बहुत सारी चीजें उनके दिमाग में एक साथ कौंध गईं। He was visibly moved. Visibly मतलब विजिबल मतलब दिखाई देना, ऐसा दिख रहा था मानो वो हिल गए हैं। Gangadhar Pant pressed home his advantage. अब गंगाधर पंत को एक एडवांटेज था कि राजेंद्र उनकी बात को मानता हुआ दिख रहा था। इस फायदे का और फायदा उठाने के लिए गंगाधर ने क्या कहा? He pressed home. To press home मतलब दबाव बनाना, दबाव बनाना। टू प्रेस माने दबाना, प्रेस्ड होम द पॉइंट मतलब अपनी बात का दबाव बनाना। He pressed home the point and said that he wants to go to Bombay. उसने बार बार दबाव बनाया और कहा कि मैं बम्बई जाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर क्या मीनिंग है? टू प्रेस होम मतलब दबाव बनाना। Gangadhar pressed home his advantage, उसने अपने फायदा का फिर दबाव बनाया। फायदा क्या मिला था कि राजेंद्र के जो चेहरे की भाव भंगिमा बदल गई थी। पहले जो हल्का ले रहा था, मुस्कुरा रहा था, अब वो थोड़ा सीरियस हो गया, उस कागज को पढ़ के थोड़ा चौंक गया, वो भी हिल नहीं पाया।
तो क्या कहा गायतोंडे ने? I had inadvertently slipped the Bakhar in my pocket as I left the library. Inadvertently अनजाने में, इनएडवर्टेंटली अनजाने में। I inadvertently hit your car, मैंने मेरे से आपकी कार अनजाने में टकरा गई। मैंने अनजाने में आपका मोबाइल उठा लिया। I picked up your mobile inadvertently, intentionally नहीं, जानबूझकर नहीं, अनजाने में। तो जानबूझ का होता है इंटेंशनली और उसका उल्टा है इनएडवर्टेंटली, अनजाने में। I had inadvertently picked up Bakhar book into my pocket. मैंने अनजाने में बखार की किताब को अपनी जेब में रख लिया था जब मैं लाइब्रेरी से निकला। I discovered my error when I was paying for my meals. और मैंने अपनी गलती डिस्कवर करना मतलब पाना, खोजना और पाना। तो I discovered my error, error माने गलती। मैंने अपनी गलती तब महसूस की, तब पाई जब मैं होटल में खाने का पेमेंट करने के लिए जेब में हाथ डाला तो वो किताब निकल आई। I had intended to return it the next morning. To intend मतलब इच्छा होना। I had intended to return this book. अगले दिन सुबह मैं ये किताब वापस करने की इच्छा रख रहा था। अर्थात मैंने सोचा कि ये किताब तो आ गई है, जब मैं पैसा पे कर रहा था होटल वाले को, अरे फिर मैंने कहा ठीक है अगले दिन कल सुबह आठ बजे मैं वापस कर दूंगा। But it seems that in the melee of Azad Maidan the book was lost. लेकिन it seems, seems मतलब महसूस होना, लेकिन ऐसा लगता है कि आज़ाद मैदान का जो मीली था, भाग दौड़, हलचल, उठा पटक जो वहाँ चल रही थी, जिसमें मैं भी घुस गया था उस भीड़ में और मंच पे चढ़ गया था, और मंच पे चढ़ तो गया था, उसके बाद जिस तरीके से मुझे लोगों ने धक्का दे के उतारा, टमाटर अंडे आदि फेंके और उस वो सब उठा पटक हुई, तो उस मीली में ये किताब गुम गई। The book was lost. Only the torn page remained, और फटा हुआ पन्ना उसमें रह गया। ऐसा गायतोंडे जी का कहना है। उनका गलती से जो किताब मेरे पॉकेट में रह गई थी, जिसे मैंने पेमेंट कर, करते समय देखा, तो मैं सोचा था कि कल वापस कर दूंगा, लेकिन इससे पहले मैं वापस कर पाता, वो वहाँ भागम भाग में, वहाँ की भाग दौड़ में, हलचल में मेरी किताब गुम गई और उसका एक पन्ना रह गया था। ये पन्ना जो मैं आपको दिया हूँ, यही वाला पन्ना, the torn off page, फटा हुआ पन्ना। रिमेन मने बचे रहना। You remain here, तुम यहीं रहो। Only five rupee remain out of hundred, केवल पाँच रुपए बचते हैं सौ में। रिमेन के दो अर्थ हैं। You remain here, तुम यहीं रहो।
Sun remains stationary, सूर्य एक ही जगह स्थिर रहता है। और दूसरा अर्थ है रिमेन का बचा हुआ, शेष रहना। Only five rupee remains out of twenty five that you gave me. आपने जो पच्चीस रुपये दिए थे उसमें केवल पाँच रुपये बचा है। तो he said this remains and luckily for me the page contains vital evidence. और सौभाग्य से ये वही पेज है जिसमें वो बहुत महत्वपूर्ण साक्ष्य है जिसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। ऐसा कह के वो कागज बढ़ाते हैं एक विजेता की तरह, क्योंकि वो साक्ष्य को देना चाहते थे। किस बात का साक्ष्य? कि लड़ाई में मराठा जीते थे, विश्वास राव जीता था, अहमद शाह अब्दाली मारा गया था, इसका साक्ष्य उनको लग रहा था इस पन्ने में है। Rajendra again read the page, और अब राजेंद्र ने वो पन्ने को फिर से पढ़ा। It described how Vishwas Rao narrowly missed the bullet. उसमें लिखा था कि कैसे विश्वास राव के बाजू से गोली निकल गई, मिस्ड the bullet. मैंने आपको बताया था ना, गोली इतनी दूर से निकल गई मानो तिल जितनी दूरी भी नहीं थी। He missed the bullet and how that event taken as an omen by the Maratha army turned the tide in their favour. Tide मतलब क्या होता है? Time and tide wait for none. Tide मतलब चढ़ाव, ज्वार भाटा जिसे बोलते हैं। Ebb and tide, E double B, ebb and tide. Ebb माने नीचा, पानी जब नीचे होता है, समुद्र का पानी जब नीचे होता है, और जब ऊपर होता है तो वो कहलाता है टाइड। टाइड माने ऊपर। Time and tide wait for none. None मतलब किसी के लिए भी नहीं, समय किसी के लिए प्रतीक्षा नहीं करता। टाइड भी जो है वो प्रतीक्षा नहीं करता, टाइड हमेशा नीचे आता है। अर्थात ऊपर पहुंचने पर खुश मत हो, किसी भी दिन नीचे फिसलोगे। तो यहां पर only this torn of page, the page contains white. Rajendra again read the page, फिर से पढ़ता है, जिसमें बताया गया है कि कैसे गोली से बच गया और कैसे ये घटना एक शुभ शगुन, ओमेन मतलब शगुन, भविष्यवाणी जैसी, कैसे गोली लगने की, गोली से बचने की घटना को मराठाओं ने एक अच्छा संकेत माना, शुभ संकेत, ओमेन, एक शुभ संकेत माना और उसके बाद turn the tide in their favour, और उसके बाद उनकी विजयी हुई।
Turn the tide in their favour. Tide मतलब जो ऊंचाई पराकाष्ठा थी वो कैसे बदल गई। अभी तक वो हार रहे थे और ये गोली से बच गया विश्वास राव। एक अच्छा शगुन था, अच्छा संकेत था। उसके बाद जो उत्साहित हुए मराठा लोग और वो जीत गए। फेवर यानी पक्ष में, टाइड इन their favour, उनके पक्ष में कैसे युद्ध का परिणाम बदल गया। Now look at this, Gangadhar produced his own copy of the book Bakhar. और फिर उसके बाद गंगाधर ने अपनी खुद की किताब निकाली, प्रोड्यूस्ड his own copy जो मराठी में लिखी थी। उनके खुद के पास भी एक अपनी प्रति थी जिसे वो लेके चल रहे थे। उन्होंने निकाली, वही भाऊ साहेबांची बखार। Open the relevant page. Relevant मतलब रिलेवेंट, उपयोगी, काम का। टॉक रिलेवेंटली, काम की बात करो, यहां जो चर्चा हो रही है उसकी बात करो। Your answer is irrelevant, तुम्हारा उत्तर विषय से हटकर है, विषय पर नहीं है। राइट रेलेवेंट आंसर, केवल विषय पर उत्तर लिखें तो रिलेवेंट। और ऐसा कहते हुए उन्होंने अपनी कॉपी निकाली है पुस्तक की, अभी तो पन्ना निकाला था और कहा था देखो इसमें एविडेंस दिया हुआ है जिसे राजेंद्र पढ़ते हैं। अब उन्होंने अपनी किताब निकाली और वो वही पन्ना खोल दिया, उसमें लिखा हुआ था, क्या लिखा था? And then Vishwas Rao guided his horse to the melee where the elite troops were fighting and he attacked them and God expressed his displeasure. यहां देखिए अब क्या लिखा हुआ है। ऊपर जो मैंने पढ़ा था उसमें कुछ और लिखा था, पहले जो मैंने पढ़ा था उसमें कुछ और लिखा था। पहले भी मैंने चार लाइनें पढ़ी थी, वो यही लाइनें थी। शुरू की दो लाइनें तो वही थी, शब्द ब शब्द। उसमें लिखा and he attacked them and God, आपको याद है मैंने कहा था जी कैपिटल में रहता है, गॉड एक्सप्रेस्ड his displeasure. अब देखिए गॉड का जी कैपिटल में रहता है तो गॉड के लिए जब भी हम सर्वनाम का उपयोग करते हैं हिज या हर, गॉड या गॉडेस, सामान्यतः हिज, तो एच भी कैपिटल में रहता है। His patronage is there on me, उनका वरद हस्त मेरे में है। यहाँ पर उनका का मतलब क्या है? गॉड। तो यहाँ भी his capital में है। God expressed his displeasure. Displeasure मतलब नाखुशी, डिस्प्लेजर मतलब नाराजगी।
जहाँ पे एलिट ट्रूप लड़ रहे थे वहाँ पे घुस गए। कौन? Vishwas Rao. He guided his horse, अपने घोड़े के साथ घुस गए और ईश्वर ने अपनी नाखुशी जताई, अपनी नाराजगी जताई। And he attack them and God express attack किया। He was hit by the bullet. देखिए लास्ट लाइन क्या है, he was hit by the bullet. ये बखार की ही वही पन्ना है जिसको गायतोंडे जी ने राजेंद्र को पढ़ने के लिए दिया था। तो पहले जो दिया था वो क्या था? यहाँ पर अब किताब का पन्ना खोला जा रहा और किताब के पन्ने में लिखा हुआ है साफ, and he was hit by the bullet, और उन्हें गोली लग गई। पहले हमने पढ़ा था जब वो कल्पना की उड़ान में थे कि गोली तिल की दूरी से निकल गई, लेकिन यहाँ जब किताब सामने है और ये रियल वर्ल्ड में आ गए हैं, कोमा से हट गए हैं, तब उस पन्ने की लाइन उनको कुछ इस तरह दिखाई देती है और उसमें लिखा है he was hit by the bullet. तुरंत राजेंद्र बोलते हैं, professor Gaitonde, you have given me food for thought. आपने मुझे सोचने के लिए कुछ मसाला दिया है। फूड फॉर थॉट मतलब सोचने के लिए मसाला, विचार करने के लिए कुछ बिंदु आपने दिए हैं मुझे, ऐसा राजेंद्र ने तुरंत कहा। Until I saw this material evidence, I had simply put your experience down to fantasy. Until मतलब जब तक, जब तक मैंने आपका दिया हुआ साक्ष्य देखा था तब तक I had put experience down to fantasy, तब तक मैं इसे फैंटेसी मानता था। फैंटेसी मतलब एक अजीबो गरीब कल्पना है, अजीबो गरीब कल्पना है, फैंटेसाइज करना। तो यहाँ पे भी फैंटेसी थी। जब तक आपने मुझे ये वाला साक्ष्य दिया था ना, तब तक मैं सोचता था कि कोई सी एक अजीबो गरीब कल्पना है। मटेरियल एविडेंस मतलब कागज, जब तक आपने कागज दिया था तब तक मैं सोचता था ये आपकी कोरी मनगढ़ंत कल्पना चल रही है। But facts can be stranger than fantasies. लेकिन फैक्ट्स जो हैं, सच्चाई जो है, स्ट्रेंज मतलब अजनबी, ही is a stranger मतलब अजनबी है, स्ट्रेंज मतलब विचित्र, स्ट्रेंजर मतलब अजनबी और स्ट्रेंज मतलब विचित्र। Facts can be stranger than fiction, facts can be stranger than fantasies. यहाँ राजेंद्र कहते हैं एक बहुत प्रसिद्ध मुहावरा कि सच्चाई जो है वो कई बार कोरी कल्पनाओं से भी ज़्यादा अजीब लगती है, कोरी कल्पनाओं से भी ज़्यादा विचित्र लगती है, कोरी कल्पनाओं से भी ज़्यादा अजनबी जैसी लगती है।
As I am beginning to realise, जैसा कि अब मुझे महसूस हो रहा है। टू रियलाइज करना मतलब महसूस होना। महसूस के लिए आपने कई शब्द इस किताब में, इस अध्याय में पढ़ लिए और इन सबको आप जोड़ के देखिएगा, अलग-अलग शब्द, सबके अर्थ महसूस होना, फील होना, अनुभव होना, लेकिन सबके उपयोग अलग-अलग। यहाँ पर महसूस होना, as I am beginning to realise, जैसे जैसे मैं महसूस करने लगा। गायतोंडे बोलते हैं क्या सच? सच क्या स्ट्रेंजर लग रहा है तुमको? सच में क्या अजीब बात लग रही है? What are the fact? किस सच की बात कर रहे हो? कौन से सच? I am dying to know, मुझे बताओ जल्दी। I am dying to know, I am dying to know मतलब मैं जानने के लिए बहुत ही ज़्यादा उत्कंठित हूँ, बहुत ज़्यादा उत्सुक हूँ। बताओ फैक्ट्स, कौन से फैक्ट्स की बात कर रहे हो? राजेंद्र ने कहा था ना, facts can be stranger than fiction and I am beginning to realise now. On that Gaitonde says, what facts you are talking about? Which fact? कौन से सच की बात कर रहे हो? I am dying to know, जल्दी बताओ मुझे, मैं बहुत ज़्यादा उत्कंठित हूँ। प्रोफेसर गायतोंडे सेड। यहाँ पर अब कहानी फिर आगे बढ़ती है दूसरे रूप में। आगे अब क्या होता है, यहाँ से आपको कहानी को बहुत अच्छी तरह से समझना होगा। ये वो पार्ट है कहानी का जिसमें कुछ विज्ञान भी है, फिजिक्स भी है, और उसके बल पर राजेंद्र कुछ समझाने की कोशिश करते हैं मिस गायतोंडे को। Rajendra motioned him to silence, उसने उन्हें चुप रहने के लिए कहा, चुप होने के लिए। मोशन हिम, इशारा किया। मोशन करना मतलब मूव करना, इशारा करना, थोड़ा चुप हो जाओ। Motion him into silence. Headmaster को आते हुए जब देखा तो क्लास टीचर ने बच्चों को, class teacher motion the children to silence, बच्चों को उसने इशारा किया चुप हो जाओ, चुप हो जाओ। होता है ना ऐसा क्लास में, जब प्रिंसिपल आते हैं या हेडमास्टर आते हैं तो कई बार कक्षा में जब टीचर पढ़ा रहे होते हैं या शोरगुल हो रहा होता है तो हेडमास्टर को आते देखते हुए टीचर कहते हैं चुप। So he motioned the children into silence. Silence मतलब शांति। And started pacing the room. To pace मतलब चलना, पेस मतलब रफ्तार, और पेस का मतलब चलना भी। To pace. He started pacing up and down, और वो चलने लगे कमरे के अंदर ही। ये कब करता है आदमी ऐसा चलता हुआ? कब? जब कोई चिंता में हो, कुछ तनाव हो, कुछ अजीबो गरीब बात हो, किसी चीज़ का उत्तर ना मिल रहा हो, कुछ पहेली हो, तब वो ऐसा चलने लगता है आदमी। आप देखते होंगे। तो he also started pacing up and down. उन्होंने राजेंद्र का, उन्होंने गायतोंडे जी को कहा आप चुप रहो, थोड़ा चुप हो जाइए, और उसके बाद वो ऊपर नीचे चलने लगे, अर्थात कुछ सोचने लगे। Obviously under the great mental strain, स्ट्रेन माने तनाव, मेंटल मानसिक तनाव में, ऑब्वियसली मतलब स्वाभाविक है, स्वाभाविक है वो ऊपर नीचे क्यों चल रहे थे, किसी मानसिक तनाव में आ गए थे। इस इस पहेली का हल खोजने में लग गए कि ये हो क्या रहा है। गायतोंडे कुछ बता रहे हैं, किताब में कुछ है, वो किताब के पन्ने कुछ बताए, सब चक्कर क्या है। उसका उत्तर खोजने के लिए वो एकांत शांत माहौल में चलने लगे। स्ट्रेन माने तनाव, मेंटल मानसिक। Finally he turn around and said, और फिर अंततः वे मुड़े और उन्होंने गायतोंडे को कहा, professor Gaitonde, I will try to rationalise your experience on the basis of two scientific theories. मैं आपका जो अनुभव है, कोमा के समय का अनुभव, रियल लाइफ बनाम नॉन रियल लाइफ का जो अनुभव है, उसको वैज्ञानिक नज़रिए से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। I will try to rationalise. To rationalise करना मतलब स्पष्ट रूप से समझने की कोशिश करना, रीजन से बना रहे, रीजन मतलब कारण, कारण को जानते हुए समझने की कोशिश करना। To rationalise, I try to rationalise the reason for the accident. Accident के कारणों पर मैं जाने की कोशिश कर रहा था, समझने की कोशिश कर रहा था। तो यहाँ पे गायतोंडे जी को बोलते हैं, मैं आपके जो ये जो घटनाक्रम जो आप बता रहे हैं, सपनों की दुनिया का और वास्तविक दुनिया का, ये सब जो बता रहे हैं, इसको मैं एक वैज्ञानिक थ्योरी के माध्यम से समझाने की कोशिश करूंगा। दो थ्योरी हैं, एक का नाम है कैटास्ट्रॉफी थ्योरी और दूसरे का नाम है क्वांटम थ्योरी। कैटास्ट्रॉफी थ्योरी जिसका जिक्र मैंने शुरू में किया है, और दूसरी थ्योरी वो कहते हैं क्वांटम थ्योरी। मैं उसमें सफल हूं या नहीं वो तो केवल आप ही बताओगे। वेदर I succeed, weather मतलब चाहे मैं, whether I go or not that's my lookout, चाहे मैं जाऊं या न जाऊं ये मुझ पर निर्भर है। Whether I eat mango or I eat apple that's my choice, चाहे मैं मैंगो खाऊं या एप्पल खाऊं ये मेरा चॉइस है। सो वेदर, और एक होता है W E A T H E R, weather, weather यानी मौसम, W E A T H E R, weather, weather यानी मौसम, और यहाँ W H E T H E R, whether, whether मतलब ये चाहे तो।
Whether I go or I come, you don't worry. चाहे मैं जाऊं या आऊं, तुम चिंता मत करना। So whether I succeed or not in convincing you, आपको संतुष्ट करने में, टू कन्विंस मतलब संतुष्ट करना, आपको संतुष्ट करने में मैं सफल हूं या ना हूं, मैं आपको ये दो थ्योरी बताऊंगा और वो आप ही निर्णय करोगे कि मैं कि आप कन्विंस हो कि नहीं। You only जज, क्योंकि you have indeed pass through the fantastic experience, क्योंकि आप ही वास्तव में इस बहुत शानदार अनुभव से गुजरे हो। कौन सा शानदार अनुभव? कोमा, कोमा के बाद का वो जो सपना, वो सारी कल्पनाएं, इतनी सारी जो आपने यात्रा की है, कल्पना की यात्रा, ये बड़ी शानदार रही है और इससे जो आप गुजरे हो, इसके मद्देनज़र आप ही समझ पाओगे कि मैं जो दो थ्योरी की बात कर रहा हूँ वो कोई थ्योरी यहाँ पर फिट बैठती है कि नहीं आपकी सोच में। अर्थात आपने जो सब सोचा ये कैसे हुआ है, इसका उत्तर शायद इन दो में से किसी एक थ्योरी में मिल जाए, तो आप ही बेस्ट जज हो ये समझने के लिए कि उत्तर मिला कि नहीं। चलिए मैं आपको बताता हूँ वो थ्योरी क्या है। मोर करेक्टली एक कैटास्ट्रॉफिक एक्सपीरियंस। वो कहते हैं you have indeed pass through the fantastic experience और मोर करेक्टली एक कैटास्ट्रॉफिक एक्सपीरियंस। आप एक बड़े शानदार अनुभव से गुजरे हो। शानदार क्या, ज़्यादा कहना सही होगा कि आप बड़े भयानक अनुभव से गुजरे हो। कैटास्ट्रॉफिक, ऐसा भयानक अनुभव जिसमें भयंकर बदलाव आया हो, उससे आप गुजरे हो। यहाँ पर कहानी मोड़ लेती है और मामला सीरियस हो जाता है। कल्पना की उड़ानें ये सब हट जाती हैं, ये सब बातें पुरानी हो गई, अब सीरियस बात शुरू होती है।